लोकसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है। हर राजनीतिक दल अपने अपने स्तर पर अपनी अपनी गोटियाँ फिट कर रहा है और तैयारी है 2024 के इस महाचुनावी समर को जीतने की। चाहे BJP हो, चाहे कांग्रेस हो, आम आदमी पार्टी हो या कोई भी दल, हर दल इस कोशिश में है कि कैसे एक दूसरे से आगे निकला जाए। इस रेस में अभी कुछ महीनों पहले के जो सर्वे थे, अगर उस पर गौर करें तो BJP आगे बढ़ते हुए दिखाई देती थी, लेकिन जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आ रहा है वैसे वैसे BJP अपने विरोधियों से यानी कि इंडिया गठबंधन से कहीं ना कहीं पिछड़ती हुई नज़र आ रही है और ये बात BJP के आरएसएस के इंटरनल सर्वे में भी ये बात सामने आई है। आज के इस वीडियो में हम आपको देश की राजधानी दिल्ली की सात लोकसभा सीटों का पूरा गणित समझाएंगे। 2014 की भी बात होगी, 2019 की भी बात होगी और 2024 की भी बात करेंगे। लेकिन जो सर्वे सामने आ रहे हैं लगातार तमाम न्यूज़ चैनल्स के जो इंटरनल सर्वे हैं या फिर आरएसएस और BJP ने जो खुद से अपना इंटरनल सर्वे कराया है या फिर अन्य राजनीतिक दल और एजेंसियां जो सर्वे कर रही हैं, बीते छः महीने में और छः महीने के बाद अब जब चुनाव के मुहाने पर देश खड़ा है, BJP इंडिया गठबंधन से देश की राजधानी दिल्ली में किस तरीके से पिछड़ रही है, इसे आप आज समझिए। सबसे पहले देश की राजधानी दिल्ली की बात करेंगे और दिल्ली की सात लोकसभा सीट में सबसे पहले बात होगी नई दिल्ली सीट की। नई दिल्ली सीट जिस पर 2014 से लेकर अब तक BJP का कब्जा रहा और मीनाक्षी लेखी वहां से बम्पर वोट से जीतती रही, लेकिन इस बार एंटी इनकम्बेंसी का डर और जो इंटरनल सर्वे में BJP पिछड़ती हुई दिखाई दे रही थी, इसको देखते हुए संघ और BJP ने ये रणनीति बनाई कि कैंडिडेट बदल दिए जाएं, जिसका नतीजा ये हुआ कि BJP ने नई दिल्ली लोकसभा सीट से मीनाक्षी लेखी का टिकट काट दिया, ये हम सभी जानते हैं। लेकिन वो मीनाक्षी लेखी जो 2014 और 2019 में बम्पर वोटों से जीतती रही, आखिर ऐसा क्या हो गया कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के एक साथ मिल जाने से मीनाक्षी लेखी BJP नई दिल्ली सीट पर कमज़ोर हो गई। सबसे पहले 2014 के आंकड़ों के माध्यम से समझने की कोशिश करिए। जो कैंडिडेट थे मीनाक्षी लेखी नई दिल्ली सीट से, आम आदमी पार्टी ने 2014 में आशीष खेतान को टिकट दिया था, तो कांग्रेस ने अजय माकन को टिकट दिया था और रवि कुमार गुप्ता एक निर्दलीय के तौर पर थे जिन्होंने अच्छी फाइट दी थी और सोलोमन जॉर्ज बीएसपी ने कैंडिडेट उतारा था। ये हम 2014 की बात कर रहे हैं और 2014 से 2019 और 2024 तक आपको लेकर आएंगे और सिलसिलेवार तरीके से आप समझने की कोशिश करिए कि कहां पर BJP को ये एहसास हो गया है कि वो नई दिल्ली सीट हार रही है।
2014 में मीनाक्षी लेखी को चार लाख तिरपन हजार तीन सौ पचास वोट मिले और एक लाख बासठ हजार सात सौ आठ वोटों से आशीष खेतान को मीनाक्षी लेखी ने हरा दिया। उनचास दशमलव दो पाँच फीसदी वोट मिले थे, जबकि आशीष खेतान को, जो आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट थे 2014 में, दो लाख नब्बे हजार छः सौ बयालीस वोट मिले और वोट का जो परसेंटेज था वो इकतीस दशमलव पाँच सात फीसदी था। वहीं कांग्रेस के अजय माकन को एक लाख बयासी हजार आठ सौ तिरानवे वोट मिले और जो वोट परसेंटेज था, जो शेयर था, वो उन्नीस दशमलव आठ सात का था। इसके अलावा जो निर्दलीय थे बीस हजार अट्ठाईस वोट मिले रवि कुमार गुप्ता को, दो दशमलव एक आठ फीसदी वोट। बीएसपी ने यहाँ पर छः हज़ार के करीब वोट हासिल किए, छः हज़ार अट्ठासी और शून्य दशमलव छः छः फीसदी वोट नई दिल्ली सीट पर 2014 में मिला था। अब यहीं से BJP का जो किला है वो ध्वस्त होना शुरू हो जाता है कि अब आम आदमी पार्टी और कांग्रेस को अगर मिला दिया जाए तो ये आंकड़ा BJP को 2014 में ही चुनौती देता हुआ दिखाई देता है। तब जब ये कहा जा रहा था कि पूरे देश में मोदी की लहर है, प्रधानमंत्री मोदी की लहर के आगे कोई टिकेगा नहीं। लेकिन जब इसी नई दिल्ली सीट पर हम 2019 में आते हैं, जब एक बार फिर मीनाक्षी लेखी को BJP ने उतारा और मीनाक्षी लेखी पिछली बार से ज़्यादा वोटों से यहाँ पर आ, सामने आती हैं, पाँच लाख चार हज़ार दो सौ छः वोट मीनाक्षी लेखी को मिलते हैं और दो लाख छप्पन हज़ार पाँच सौ चार वोटों से मीनाक्षी लेखी ने हराया। वोट परसेंटेज भी मीनाक्षी लेखी का 2019 में बढ़ता हुआ दिखाई देता है, चौवन दशमलव सात सात फीसदी। अब इस लिहाज से अगर देखा जाए तो किसी भी सूरत में मीनाक्षी लेखी को BJP टिकट काटना नहीं चाहिए था, लेकिन बढ़त के बाद जो 2014 से बढ़त मिली 2019 में, बावजूद इसके मीनाक्षी लेखी का टिकट 2024 में काट दिया गया। अजय माकन कांग्रेस से खड़े थे। अजय माकन को दो लाख सैंतालीस हजार सात सौ दो वोट मिले थे, यानी कि पिछली बार से अजय माकन का जो ग्राफ था वो 2019 में सुधरा था। हालांकि चुनाव वो हार गए, लेकिन छब्बीस दशमलव नौ एक वोट परसेंटेज के साथ सुधार कांग्रेस में नई दिल्ली सीट पर दिखाई दिया। अब आम आदमी पार्टी की अगर बात की जाए तो आम आदमी पार्टी ने ब्रजेश गोयल को यहाँ से चुनाव मैदान में उतारा और एक लाख पचास हजार तीन सौ बयालीस वोट ब्रजेश गोयल को मिले। सोलह दशमलव तीन तीन फीसदी वोट ब्रजेश गोयल को आ, हासिल हुआ था और एक तरीके से यहाँ पर डाउनफॉल आम आदमी पार्टी का इस सीट पर देखा गया। नोटा को यहाँ पर 6,601 वोट मिले थे, शून्य दशमलव सात दो फीसदी वोट। ये 2019 का डेटा है। अब 2019 के डेटा को 2014 के डेटा से अगर नई दिल्ली सीट पर समझे तो मीनाक्षी लेखी का टिकट कटना नहीं चाहिए था, लेकिन कटा है। डर किस बात का है? डर इस बात का है कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस जो मिल गई है, एंटी इनकम्बेंसी है, BJP के खिलाफ वो माहौल नहीं है जो 2014 में दिखाया गया था, 2019 में बताया गया था। इस वजह से मीनाक्षी लेखी का टिकट काटा गया है और आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के मिलने की वजह से यहाँ पर BJP कमज़ोर हो गई है और गणित आ गया है उसी 2014 के चुनाव जैसा, जहाँ पर BJP और कांग्रेस और आम आदमी पार्टी में जो मुकाबला था उसमें अगर आप और कांग्रेस मिल जाते तो नई दिल्ली सीट BJP किसी हाल में नहीं जीतती। और इसी बात का डर 2024 के इस लोकसभा चुनाव में BJP को है कि 2014 के अगर गणित को देखें तो आप और कांग्रेस इस बार मिल गई है। 2024 में यहाँ पर वोट परसेंटेज और जो वोट मिले हैं उनको अगर जोड़ दिया जाए तो BJP चुनाव नई दिल्ली सीट पर हार रही है। इसके अलावा अब एक और महत्वपूर्ण सीट है उत्तर पूर्वी दिल्ली लोकसभा सीट, जहां पर आ, अभी तक कांग्रेस ने अपना कैंडिडेट अनाउंस नहीं किया है, जो आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के गठबंधन में सीट कांग्रेस को दी गई है। BJP ने लेकिन मनोज तिवारी को यहाँ पर टिकट दिया। मनोज तिवारी तीसरी बार उत्तर पूर्वी दिल्ली लोकसभा सीट से टिकट पाने में हासिल हो गए। तमाम लोगों का टिकट BJP ने काट दिया, लेकिन मनोज तिवारी का टिकट नहीं काटा। मनोज तिवारी को 2000, अगर हम 2014 की बात करें, जब 2014 में मनोज तिवारी पहली बार उत्तर पूर्वी दिल्ली लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने आए थे तो पाँच लाख छियानवे हज़ार एक सौ पच्चीस वोट मिले थे और एक लाख चौवालीस हज़ार चौरासी वोटों के अंतर से उन्होंने हराया था। सैंतालीस दशमलव तीन नौ फीसदी का वोट दर था। आनंद कुमार आम आदमी पार्टी की तरफ से खड़े थे, प्रोफेसर आनंद कुमार जेएनयू के, और तब उन्हें चार लाख बावन हज़ार इकतालीस वोट मिले थे और पैंतीस दशमलव नौ चार फीसदी की वोट दर थी। कांग्रेस ने जयप्रकाश अग्रवाल को टिकट दिया था, जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के कैंडिडेट थे, और दो लाख चौदह हज़ार सात सौ बानवे वोट, सत्रह दशमलव शून्य आठ फीसदी का वोट परसेंटेज था। बीएसपी ने यहाँ पर अब्दुल सामी सलमानी को उतारा था और अट्ठाईस हज़ार एक सौ पैंतीस वोट, दो दशमलव दो चार फीसदी वोट मिले थे यहाँ पर। और एक तरीके से 2014 के इन आंकड़ों को अगर आप गौर करें तो यहाँ पर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस, 2014 की हम बात कर रहे हैं जब ये कहा जा रहा था कि नरेंद्र मोदी की पूरे देश में लहर है। 2014 में अगर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस मिल जाते, जो इस बार मिल गए हैं, तो यहाँ पर भी मनोज तिवारी चुनाव हार रहे हैं, क्योंकि मनोज तिवारी का जो वोट परसेंटेज था और जो वोट था उससे कहीं ज़्यादा हो जाता है जब आम आदमी पार्टी और कांग्रेस मिल जाते हैं, जो 2014 में नहीं हुआ। तब जब मोदी लहर थी और अब जब मोदी लहर नहीं है, एंटी इनकम्बेंसी है, तब ऐसी स्थिति में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस मिल गए हैं, तो ये सीट भी मनोज तिवारी जीतते हुए दिखाई नहीं देते, यहाँ पर भी मुश्किलें बढ़ गई हैं। अब अगर 2019 की बात करें, चूंकि 2014 के डेटा से हमने बात की, 2019 में परसेंटेज बढ़ा, BJP का मनोज तिवारी का छः लाख छियानवे हज़ार एक सौ छप्पन वोट मिले, तीन लाख इक्यानवे हज़ार दो सौ बाईस वोटों से हराया। और सामने शीला दीक्षित थी कांग्रेस से, जिन्हें तीन लाख चार हज़ार नौ सौ चौंतीस वोट मिले और चौबीस दशमलव दो चार फीसदी की वोट परसेंटेज थी। दिलीप पांडे थे आम आदमी पार्टी की तरफ से, जिन्हें दो लाख उन्नीस हज़ार तीन सौ अट्ठाईस वोट मिले और सत्रह दशमलव चार चार फीसदी की वोट परसेंटेज थी। और बहुजन समाज पार्टी ने संजय कुमार को उतारा था, जिन्हें उन्नीस हज़ार नब्बे वोट मिले और एक दशमलव पाँच दो फीसदी वोट। ये 2019 का डेटा है। 2019 और 2014, 2014 जिसे मोदी लहर कहा जा रहा था, वहां पर भी मोदी लहर तब काम नहीं करती अगर कांग्रेस और आम आदमी पार्टी तभी मिल गए होते। लेकिन अब 2024 में जब दोनों मिल गए हैं तो ये सीट मनोज तिवारी जीतते हुए दिखाई नहीं देते किसी भी तरीके से, ये बात साफ हो गई है। अब आप दिल्ली की तीसरी सीट पर आइए, जो पश्चिमी दिल्ली की लोकसभा सीट है, जहां पर प्रवेश वर्मा BJP के कैंडिडेट दो बार रहे, 2014 में, 2019 में, लेकिन इस बार उनका टिकट काट दिया गया है। लेकिन 2014 के नतीजों से शुरुआत करते हैं। प्रवेश साहिब सिंह वर्मा, साहिब सिंह वर्मा के वो बेटे हैं जो कि दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री रहे। छः लाख इक्यावन हज़ार तीन सौ पंचानवे वोट प्रवेश वर्मा को मिले, दो लाख अड़सठ हज़ार पाँच सौ छियासी वोटों से हरा दिया उन्होंने और पैंतालीस दशमलव एक नौ फीसदी वोट प्रवेश वर्मा को मिले थे 2014 में। जबकि आम आदमी पार्टी के जरनैल सिंह को कितने मिले थे? तीन लाख बयासी हज़ार आठ सौ नौ वोट, छब्बीस दशमलव पाँच पाँच फीसदी का वोट परसेंटेज। कांग्रेस के महाबल मिश्रा को एक लाख तिरानवे हज़ार दो सौ छियासठ वोट मिले और तेरह दशमलव चार एक फीसदी की वोट परसेंटेज थी। और अब अगर इसे भी अगर उसी तरीके से जोड़ दिया जाए तो एक कड़ी चुनौती बनती है। लेकिन 2019 में जब हम आते हैं तो प्रवेश वर्मा की जीत का जो अंतर है वो बढ़ जाता है। वोट मिलते हैं उन्हें आठ लाख पैंसठ हज़ार छः सौ अड़तालीस। सोचिए, इतने ज़्यादा वोट मिलने के बावजूद भी प्रवेश वर्मा का टिकट काट दिया। तो आप जो BJP की घबराहट है, जो BJP का इंटरनल सर्वे है, उसमें जो बात सामने आई है उसे आप समझने की कोशिश करिए। पाँच लाख अठहत्तर हज़ार चार सौ छियासी वोटों से प्रवेश वर्मा ने चुनाव हराया था और साठ परसेंट वोट मिले थे, साठ परसेंट, साठ दशमलव शून्य पाँच फीसदी वोट। जबकि महाबल मिश्रा को दो लाख सतासी हज़ार एक सौ बासठ वोट मिले थे। यहाँ पर कांग्रेस का जो वोट परसेंटेज है और जो मत है वो बढ़ा था, उन्नीस दशमलव नौ दो फीसदी वोट दो हज़ार उन्नीस में मिले। आम आदमी पार्टी ने बलबीर सिंह जाखड़ को उतारा था आम आदमी पार्टी ने और दो लाख इक्यावन हज़ार आठ सौ तिहत्तर वोट मिले थे, जबकि वोट परसेंटेज था सत्रह दशमलव चार सात फीसदी। सीता सरन सेन बहुजन समाज पार्टी के कैंडिडेट और तेरह हज़ार दो सौ उनहत्तर वोट मिले थे, एक परसेंट से कम वोट उन्हें हासिल हुआ था। लेकिन अब आप सोचिए, प्रवेश वर्मा जिन्होंने इतनी बम्पर जीत की, तकरीबन पाँच लाख अठहत्तर हज़ार वोटों से चुनाव हराया, उनका टिकट काट दिया। वजह क्या है? वजह है एंटी इनकम्बेंसी, वजह है आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के गठजोड़ के बाद BJP का कमज़ोर होना, और ये बात BJP भी समझ रही है, लिहाजा कैंडिडेट बदल दिया कि यहाँ पर उस तरीके की फजीयत ना हो जो शायद प्रवेश वर्मा के रहते होती। लेकिन अब आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का गठजोड़ है तो ऐसे में चुनौती यहाँ पर भी कड़ी हो गई है। अगली सीट पर आइए, पूर्वी दिल्ली सीट lok sabha की, और यहाँ से गौतम गंभीर BJP के सांसद रहे, जिनका टिकट काट दिया गया है। शायद उन्हें पहले बताया भी नहीं गया था, अचानक से उन्होंने ट्वीट करके अनाउंस कर दिया कि मैं अब राजनीति छोड़ रहा हूँ, सक्रिय राजनीति। लेकिन जो वोट परसेंटेज है, ज़रा आप उसे समझने की कोशिश करिए। यहाँ पर 2014 में जो BJP के कैंडिडेट थे महेश गिरी, उन्हें 2019 में टिकट नहीं दिया। 2019 में गौतम गंभीर को टिकट दिया तो 2024 में गौतम गंभीर का टिकट काट दिया। यानी कि पूर्वी दिल्ली पर BJP प्रयोग करती रही है। 2014 में आइए, बहुजन समाज पार्टी, आम आदमी पार्टी, कांग्रेस, BJP चारों की यहाँ पर फाइट थी, लेकिन महेश गिरी जो BJP से थे उन्हें पाँच लाख बहत्तर हज़ार दो सौ दो वोट मिले और एक लाख नब्बे हज़ार चार सौ तिरसठ वोटों से हराया, उनतालीस दशमलव एक पाँच फीसदी वोट मिले। ये तब हुआ जब प्रधानमंत्री मोदी की लहर कही जा रही थी। आम आदमी पार्टी ने राजमोहन गांधी को टिकट दिया था और वो तीन लाख इक्यासी हज़ार सात सौ उनतालीस वोट पाने में कामयाब रहे और छब्बीस दशमलव एक दो फीसदी वोट मिला। कांग्रेस के संदीप दीक्षित दो लाख तीन हज़ार दो सौ चालीस वोट उन्हें मिले और तीसरे नंबर की पोजीशन थी, तेरह दशमलव नौ एक फीसदी वोट मिला और बीएसपी ने अट्ठारह हज़ार पाँच सौ पचहत्तर वोट हासिल किए थे, एक दशमलव दो सात फीसदी वोट परसेंटेज के साथ में। ये 2014 का डेटा है और 2014 का डेटा से आप समझने की कोशिश करिए, तब का है जब कहा जा रहा था कि पूरे देश में मोदी की लहर है और अगर उस लहर में भी कांग्रेस और आम आदमी पार्टी मिल जाती तो ये सीट निकालना 2014 में ही मुश्किल हो जाता। लेकिन 2019 से भी समझने की कोशिश करिए। 2019 में BJP गौतम गंभीर को टिकट देती है, महेश गिरी का टिकट काट देती है और गौतम गंभीर को सात लाख सतासी हज़ार सात सौ निन्यानवे वोट मिलते हैं। तीन लाख छियासठ हज़ार एक सौ दो वोटों के अंदर से उन्होंने हराया, तिरपन दशमलव नौ फीसदी वोट हासिल किया, यानी कि पिछली बार से ज़्यादा BJP को वोट मिले। बावजूद इसके गौतम गंभीर का टिकट कट गया। क्यों? क्योंकि एंटी इनकम्बेंसी है। क्यों? क्योंकि BJP और आरएसएस के खुद के इंटरनल सर्वे में ये बात सामने आई है कि BJP सीट पर बहुत कमज़ोर है। अरविंदर सिंह लवली को कांग्रेस ने यहाँ से टिकट दिया था, जो चार लाख इक्कीस हज़ार छः सौ सत्तानवे वोट उन्हें हासिल हुए थे, अट्ठाईस दशमलव आठ पाँच फीसदी वोट मिला था। आतिशी मार्लेना को यहाँ से आम आदमी पार्टी ने उतारा था, जिन्हें एक लाख नब्बे हज़ार आठ सौ छप्पन वोट मिले और तेरह दशमलव शून्य छः फीसदी के आसपास का उनका वोट परसेंटेज था। बीएसपी ने सैंतीस हज़ार आठ सौ इकतीस वोट हासिल किए, दो दशमलव पाँच नौ फीसदी का वोट परसेंटेज 2019 में। यानी कि 2019 में BJP का जो वोट था वो बढ़ा, लेकिन 2014 में जब बम्पर लहर कही जा रही थी तब अगर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस मिल जाते तो BJP चुनाव न जीत पाती दिल्ली के अंदर। यही इस बार हो रहा है, यही गलती BJP को अपनी समझ में आ रही है, जिसको लेकर उसने कैंडिडेट भी अपने सारे बदल दिए और जिससे कि फजीहत कम हो। लेकिन अगली सीट पर आइए, चांदनी चौक लोकसभा सीट, जहां पर 2014 में डॉक्टर हर्षवर्धन को टिकट दिया गया और 2019 में उन्हें रिपीट किया गया। डॉक्टर हर्षवर्धन को चार लाख सैंतीस हज़ार नौ सौ अड़तीस वोट 2014 में मिले और एक लाख छत्तीस हज़ार तीन सौ बीस वोटों से उन्होंने हरा दिया और चौवालीस दशमलव छः सात फीसदी का जो वोट परसेंटेज है वो हर्षवर्धन को मिला। आम आदमी पार्टी ने 2014 में आशुतोष पत्रकार को टिकट दिया था, जिन्हें तीन लाख एक हज़ार छः सौ अट्ठारह वोट मिले और तीस दशमलव सात सात फीसदी वोट परसेंटेज था। कपिल सिब्बल को एक लाख छिहत्तर हज़ार दो सौ छः वोट मिले, सत्रह दशमलव नौ सात फीसदी का वोट दर। दिलदार हुसैन बेग को, जो इंडिपेंडेंट लड़े थे, छब्बीस अट्ठाईस हज़ार छः सौ पाँच वोट मिले और दो दशमलव नौ दो फीसदी की वोट परसेंटेज थी। यानी कि 2014 के आंकड़े जो साफ बता रहे हैं, किसी को कुछ समझने में तकलीफ नहीं होगी कि अगर BJP को हराने के लिए कांग्रेस और आम आदमी पार्टी तब मिल गई होती तो ये चुनाव तभी जीत गई होती। लेकिन 2019 में आइए, डॉक्टर हर्षवर्धन यहाँ पर पिछली बार से ज़्यादा वोट हासिल करते हैं, पाँच लाख उन्नीस हज़ार पचपन वोट, दो लाख अट्ठाईस हज़ार एक सौ पैंतालीस वोटों से हरा दिया। बावन दशमलव नौ चार फीसदी की वोट दर यहाँ पर रही। जयप्रकाश अग्रवाल को टिकट दिया गया था कांग्रेस की तरफ से, दो लाख नब्बे हज़ार नौ सौ दस वोट मिले और उनतीस दशमलव छः सात फीसदी की वोट परसेंटेज। आम आदमी पार्टी ने पंकज गुप्ता को टिकट दिया था और उन्हें एक लाख पैंतालीस हज़ार एक लाख चौवालीस हज़ार पाँच सौ इक्यावन वोट मिले और चौदह दशमलव सात चार फीसदी की वोट दर। और शाहिद अली बहुजन समाज पार्टी से रहे, बीएसपी से नौ हज़ार छब्बीस वोट मिले, एक परसेंट से कम वोट। और ये भी इस बात की तरफ इशारा करता है कि अब 2014 वाली जो स्थिति है उसमें आम आदमी पार्टी और कांग्रेस जब मिल गई है तो BJP को यहाँ भी एहसास है कि वो चुनाव हार रही है और हर्षवर्धन जैसे मंझे हुए आ, एक तरीके से राजनीतिज्ञ का टिकट यहाँ पर काट दिया गया है और यहाँ से टिकट थमाया है हर्ष मल्होत्रा को और आम आदमी पार्टी से कुलदीप कुमार यहाँ पर 2024 के कैंडिडेट हैं। अब अगली सीट पर आइए और जो सीट है दक्षिणी दिल्ली लोकसभा सीट की, जहां पर BJP ने प्रवीण खंडेलवाल को टिकट दिया। हालांकि कांग्रेस के खाते में ये सीट आई, लेकिन कांग्रेस ने अभी कैंडिडेट अनाउंस नहीं किए हैं। लेकिन दक्षिणी दिल्ली में आप समझने की कोशिश करिए, रमेश बिधूड़ी जिन्हें BJP टिकट देती है 2014 में, रमेश बिधूड़ी जिन्हें टिकट मिलता है 2019 में, रमेश बिधूड़ी का टिकट कट जाता है 2024 में। क्यों? जब बम्पर वोट से जीत रहे हैं फिर टिकट क्यों काट दिया? टिकट इसलिए काट दिया क्योंकि एंटी इनकम्बेंसी है। टिकट इसलिए काट दिया क्योंकि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के मिलने से अब यहाँ पर BJP को पता चल गया है कि उसकी हालत कमज़ोर हो गई है। 2014 के डेटा क्या कहते हैं? रमेश बिधूड़ी BJP चार लाख सत्तानवे हज़ार नौ सौ अस्सी वोट मिले और एक लाख सात हज़ार की लीड थी, इकतालीस दशमलव शून्य एक फीसदी वोट मिले। कर्नल देवेंद्र सहरावत आम आदमी पार्टी से उन्हें तीन लाख नब्बे हज़ार नौ सौ अस्सी वोट मिले थे 2014 में और रमेश कुमार जो कि कांग्रेस के थे उन्हें एक लाख पच्चीस हज़ार दो सौ तेरह वोट मिले। वोट परसेंटेज था दस दशमलव तीन एक फीसदी और आम आदमी पार्टी का बत्तीस दशमलव दो फीसदी। अब आप समझिए, चौदह में मिल जाते तो BJP ये सीट तुरंत ही हार रही थी, तब जब कहा जा रहा था मोदी की लहर है। रूबी यादव इंडिपेंडेंट यहाँ से लड़ी थी और 2014 में छप्पन हज़ार सात सौ उनचास वोट मिले थे, चार परसेंट से ज़्यादा का वोट शेयर उनका था। 2019 में जब हम आते हैं तब रमेश बिधूड़ी BJP के टिकट पर छः लाख सतासी हज़ार चौदह वोट हासिल करते हैं, पिछली बार से ज़्यादा तीन लाख सड़सठ हज़ार तिरालीस वोट की लीड है, छप्पन दशमलव पाँच आठ फीसदी का वोट शेयर है, तब भी टिकट काट दिया उनका। क्यों? क्योंकि BJP को सच्चाई पता चल चुकी है। राघव चड्ढा आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट थे और तीन लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ इकहत्तर वोट हासिल हुए, छब्बीस दशमलव तीन पाँच फीसदी का वोट परसेंटेज था। विजेंद्र सिंह एक लाख चौंसठ हज़ार छः सौ तेरह वोट उन्हें मिले और तेरह दशमलव पाँच छः फीसदी की वोट परसेंटेज थी। बहुजन समाज पार्टी ने चौदह हज़ार सात सौ इकसठ वोट हासिल किए, एक दशमलव दो दो फीसदी का वोट शेयर था। लेकिन 2024 में गणित बदल गया है, रमेश बिधूड़ी अब मैदान में नहीं है और मैदान में तब नहीं है जब इतनी अच्छे वोट से वो 2019 का पिछला चुनाव जीते हैं। अब उत्तर पश्चिमी दिल्ली लोकसभा सीट पर आइए और BJP ने हंसराज हंस को यहाँ टिकट दिया था और BJP ने टिकट काट दिया था डॉक्टर उदित राज का, जो बाद में कांग्रेस में शामिल हो गए। 2014 से शुरुआत करते हैं, उदित राज कैंडिडेट थे, छः लाख उनतीस हज़ार आठ सौ साठ वोट मिले थे, एक लाख छः हज़ार आठ सौ दो की लीड थी, चौवालीस दशमलव नौ फीसदी का वोट शेयर था। आम आदमी पार्टी ने राखी बिड़लान को उतारा था, जिन्हें पाँच लाख तेईस हज़ार अट्ठावन वोट मिले थे, बहुत कांटे की टक्कर और सैंतीस दशमलव दो आठ फीसदी का वोट शेयर था। कांग्रेस से कृष्णा तीरथ थी, जिन्हें एक लाख सत्तावन हज़ार चार सौ अड़सठ वोट मिले थे, ग्यारह दशमलव दो दो फीसदी का वोट शेयर। और बीएसपी ने बसंत पनवार को उतारा था, जिन्हें इक्कीस हज़ार चार सौ पचासी वोट मिले थे और एक दशमलव पाँच तीन का वोट शेयर था। अभी यहाँ योगेंद्र चंदोलिया BJP ने इस सीट से उतारा है उन्हें 2024 में, लेकिन 2014 में ही वही बात फिर से रिपीट कि अगर कांग्रेस और आम आदमी पार्टी मिल जाती तो ये इलेक्शन ही वो हार रही थी 2014 में दिल्ली की सीट का।
लेकिन 2019 में जब हम आते हैं तो हंसराज हंस को BJP ने टिकट दिया, जिनका टिकट इस बार कट गया है। और तब टिकट कटा जब बहुत ही बम्पर लीड से जीते थे पाँच लाख तिरपन हज़ार आठ सौ सत्तानवे वोट से और आठ लाख अड़तालीस हज़ार छः सौ तिरसठ वोट मिले थे हंसराज हंस को। साठ परसेंट से ज़्यादा का वोट शेयर था, साठ दशमलव चार नौ फीसदी। गुंगन सिंह आम आदमी पार्टी से उतरे थे, दो लाख चौरानवे हज़ार सात सौ छियासठ वोट थे और इक्कीस दशमलव शून्य एक फीसदी का वोट शेयर। राजेश लिलोथिया कांग्रेस से दो लाख छत्तीस हज़ार आठ सौ बयासी वोट और सोलह दशमलव आठ आठ फीसदी का वोट शेयर। नोटा को यहाँ पर दस हज़ार दो सौ दस वोट मिले थे। और इस तरीके से ये सारा गणित है और इस गणित के हिसाब से आप समझने की कोशिश करिए कि अगर ये चुनाव कांग्रेस और आम आदमी पार्टी मिलकर लड़ती 2014 में तो BJP सातों सीटें हार जाती। और यही रणनीति आम आदमी पार्टी और कांग्रेस ने 2024 के लिए बनाई है, जिसका डर BJP के अंदर खाने दिख रहा है। और नतीजा ये है कि BJP ने अपने कैंडिडेट बदल दिए हैं, सिर्फ मनोज तिवारी को बरकरार रखा है। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। साथ ही इस तरह के और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करिए आपका अपना यूट्यूब चैनल news point, आपकी आवाज़।